की है लो आशि इस वीडियो में हम डिस्कास करींगे शाया को सबस्केक बारे में ूधार में स्गार् सेफनेश ецरीं की बारे में इसका सजिगत को सबस्क्राइब दिव Düटेड थे सब्सक्रे हैं इंडियां नेपाल बंगलादेस वर्वा इन इंडिया में सबस्बॉर्फ़फई हैं सबसे पहले हैं इसके तषण हिर्फ की अप्रगी को कुस्छ सबसे पहले हैं लूज Points को देखेंगे तो जीच These होता है वो evergreen plant है slow growing है palm like small tree है इसका जो पेड़ होता है वो ताड की पेड़ के जैसे होता है विद एन एवरेज आफ फाइट 1.5-3 meters commonly found in gerophytic habitat यह जो साइकल होते हैं वो जिरोफिटिक habitat में पाए जाते हैं इतज आल्सो नोन आल्सो ग्रोण अंडर कल्टिवेशन इन गार्डन यह क्या होते हैं कि गार्डन में भी ग्रो कराया जा सकते हैं यह होते हैं इस पोरोफिटिक प्लांट बाड़ी इस डिफ्रे होते हैं वो टैप रूट होते हैं और यह हेल्प करते हैं अटेच्मेंट के लिए हेल्प करते हैं और वाटर के एब्सॉर्प्सन के लिए हेल्प करते हैं कौन नॉर्मल रूट वहीं जो कोरेल वैड रूट होते हैं यह क्या होते हैं कि यह ग्रो करते हैं सर्फिस ऑफ स्व प्रासेस आफ नाइट्रोजन फिक्सेशन के प्रासेस में करता है तो यहां से कि किसमे प्रासेस का बना होता है तो बनाते हैं नेक्ट रम बात करेंगे इस टेम के बारे में तो इस टेम जो होता है पहले हम यंग स्टेम के बारे में डिसकर करेंगे फिर ओल्डर इस ट्यूब्यूरस और इस ट्यूब्यूरस ब्राउन इसका इसका पार्ट वह ब्राउन स्क्याविस से डहका हुआ होता है ये ओल्डर क्रांट में यह स्टेम ठीक हो जाएंगे बड़ी वर्म में, यह धीक होग भी इंस्टेम होती हैं साइकल सके वह नबरांष्ट वे लेकिन वोता कभी किसी इंजरी के, हो दो भागों में कि देखने पर ऐसा प्रतीत होगा कि बात करेंगे तो साइकस के बारे में तो जो साइकस का लीव होता है वह वह पहला है फोली ज्लीफ फोलियो स्ट्राइड नीचन विच विच्व इस ट्रॉक्टिर इच ताइप से अनुपनाते हैं इस टेम इस हैं प्रतेक लीफ के पास 80-100 प्रतेक लीफ के पास 80-100 प्रतेक लीफ के लीफ लेट होते हैं वहीं जो दूसरा टाइब का लीफ होते हैं सब्सक्राइब करें अब इसके लिफ सोटे हैं यह जो आपकर मेरी स्टेम और उसके अधर जो अदर पार्ट होते हैं उन सबको प्रोटेक्ट करता है अब डिसक्स करेंगे इंटर्नल स्ट्रक्ट्ट्र ऑफ साइकल्स पोर वाइट में सबसे पहले हमने एक्सटनल वार्फोलो को डिसक्स करेंगे यह भी एक्जाम के पॉइंट आफ यूसे बहुत इंपॉर्टेंट है तो चलिए सबसे पहले हमें टियस ऑफ इस टेम के टियस को तो इसमें पहला जो हीडिंग है वो क्या है इपी डर्मीज जो यह होता है आउटर्मोश लेयर होता है सबसे बाहरी लेयर ह इसमें लेशें प्रजन होते हैं उसकी वज़े से इनकी जो सेप होती है वह डिसकॉंटीनिवर होती है नेक्स्ट है पॉर्टेंग्स तो इटिज फॉर्म इग्रेट पार्ट आफ इस्टेम होता है इस्टेम के बड़े भाग को बनाने में हेल्प करता है एग इजिट इज कोर्ट से पिलक बना होता है रेच प्रिजेंग्स स्टेम्स इनकी स्टेम्स छो फैर को ये इसिम्स में इसटेम में प्रगें इंदूर में इसम बन्डल होते हैं झो फो को तेख के अंदी यह जो यंग इस टेम में कोडें की विंदल होते हैं चोड़े होते हैस्वाल होते हैं यह पहले जो ऑइसकोल इसको को बॉलेंगे इस वाले layer को cortex कहेंगे अंदर यह देखिए यहां पर जो layer है इसे हम म्यूसिटेजनस सीथ कहेंगे बीच में जो इस टाइफ से प्रजेंट है इसको पीत कहेंगे और यह जो ring-like sunrushna बनी है इस तरह से इसको first string of gylung कहेंगे और इसको leaf traces कहेंगे सब्सक्राइब का इंटर्नल इस्ट्रक्चर तो सबसे पहले इसमें रैकिस के टीस फॉम देखेंगे जो की सोस फालॉइंग इस्ट्रक्चर आप ऐसे लिखेंगे तो सबसे पहले इसमें भी आएंगे यह सबसे बाहरी लेयर होता है और यह एक ठीक लेयर से कवर हुआ होता है इसको हम हाइपोडर्मिस कहते है विच इस जो हाइपोडर्मिस होता है यह दो ताइप के स्पे कर बना होता है दो से तीं落 ओते हैं ऐसमें चार से पांच लेयर होते है ईसका की मैत्रक्ण ऑ dus piss के जो लेयर होते हुए उनका चार से 5 लेयर होता है next है ground tissue just below the hypodermis ground tissue present hypodermis के नीचे ground tissue present होते है which is composed of parent parameter cells ये जो ground tissue होते है वो parent parameter cells से मिलकर बने होते है there are many vascular bundle in the ground tissue ground tissue में बहुत सारे vascular bundle present होते है which is conjoined collateral and open ये जो vascular bundle होते है वो conjoined होते है collateral होते है और open vascular bundle is present in such a way that they form omega-like structure ये जो vascular bundle होते है इस तरह से धेर सारे vascular bundle इस तरह से arrange होते हैं कि लग रहे हैं कि वो omega जैसे omega की तरह सानरश्णा बनाते हैं जैसे omega structure होता है उसी तरह से सानरश्णा बनाते हैं the arrangement of gylum and ploium differs from vascular bundle in the bundle आप पर epidermis, scleran chemitis, brown tissue यहां पर है यह मिसीलेजिनस duct है और इसको vascular bundle कहेंगे जो इस तरह से arrange है यह omega resistance बना रहे हैं नेक्स्ट है हमारे जो टॉपिक है यह है इसमें भी सबसे पहले epidermis पहाएं जाएगा इस आउटर मोस्ट लेयर आफ लेयर विच इस सिंगल सेंड यह सबसे बाहरी लेयर होता है जो कि सिंगल सेंड होते हैं the epidermis is covered by a thick layer of cute kill के लिए जो epidermis होता है एक ठीक layer से cover होता है अपर epidermis is continuous whereas the lower epidermis is interrupted by the presence of sun के निश्टोमेटा अपर जो epidermis होता है वो continuous होता है लेकिन lower epidermis में sun को इस्टोमेटा प्रिजेंट होता है इस फालूट बाई हाइपोडर्मिस से और इसमें भी जो epidermis होता है वो hypodermis के तो फालूट किया जाता है नेक्श है mesophyll tissue तो just below the hypodermis there is a well-developed mesophylls hypodermis के नीचे एक well-developed mesophyll present होता है विचे differentiated into palisade spongy and parent kyma यह जो mesophyll होता है यह differentiated होता है palisade spongy और parent kyma में the palisade layer is continuous single cell where the parent kymaters consist of several layers which is in which the cells are loosely arranged जो parent palisade layer होता है वो continuous होते हैं और single cell होता है उसमें several layers present होते हैं जिसमें कि cells होते हैं वो loosely arranged होते हैं इस cell of both palisade and spongy parent kyma are reaching chloroplast जो palisade और spongy parent kyma दोनों के cell होते हैं उन्हें chloroplast प्रचुर मात्रा में होती है तस देप्लेजान इंपोर्टेंट रोल इन दी प्रॉसेस ऑफ फोटो सैंथेस प्रॉसेस से वह एक important रोल प्ले सें करते हैं प्रॉसेस के प्रॉसेस में नेक्ष्ट है तैसधी नेटीने टिशियुह यह एस नीटीन टिशी घृट करते हैं यह sutब कर industry विडेट वज्वाटरी अभटिक्षन आफ-वाटरई करनेट वड़मीं करता है प्रेचिया है